हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? बहुत ही खूबसूरत महीना चल रहा है, फागुन का पवित्र महीना, और ऐसे में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का वेट हम सभी कर रहे हैं। दोस्तों, तेरह फरवरी को कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी आने वाली है, यानी कि महाशिवरात्रि का पर्व, जब तीनों भवनों की अपार सुंदरी गौरा माता को अर्धांगिनी के रूप में शिव ने अपना बनाया था। दोस्तों, शिव प्रेतों और पिशाचों से घिरे रहते हैं। उनका रूप बड़ा ही अजीब है। शरीर पर मसानों की भस्म, गले में सर्पों का हार, कंठ में विष, जटाओं में जगत तारिणी पावन गंगा और माथे में प्रलयंकर ज्वाला है। बैल को वाहन के रूप में स्वीकार करने वाले शिव अमंगल रूप में होने पर भी भक्तों का मंगल करते हैं और श्री और संपत्ति प्रदान करते हैं। चतुर्दशी तिथि के स्वामी शिव होते हैं, इसलिए ज्योतिष शास्त्रों में इस तिथि को परम शुभ फलदायी कहा गया है। वैसे तो शिवरात्रि हर महीने आती है, परंतु माघ कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को महाशिवरात्रि मानी जाती है। महारात्रि और मोहरात्रि के नाम से हम इसे जानते हैं। बड़े बड़े तांत्रिक उपाय हो, बड़ी बड़ी पूजा हो, अभी लोग जो आम इंसान हो वो सभी इस दिन पूरी रात को जागरण करते हैं, शिव का शिव की आराधना करते हैं, शिव का ध्यान करते हैं। और ज्योतिष गणना के अनुसार भी हम माने तो सूर्य देव भी इस समय तक उत्तरायण में आ चुके होते हैं। ऋतु परिवर्तन का ये समय अत्यंत ही शुभ कहा गया है। शिव का अर्थ है कल्याण। शिव सबका कल्याण करने वाले हैं, अतः महाशिवरात्रि पर सरल से उपाय करने से ही इच्छित सुखों की प्राप्ति होती है। इस पावन दिन भगवान शिव और माता पार्वती को खुश करने के लिए बहुत सारी विधियों से पूजा की जाती है। वैसे तो भोलेनाथ भोले भंडारी हैं, आप थोड़ा सा उनका जप कर ले, एक लोटा जल चढ़ा दें, वो आपके हो जाते हैं। पर दोस्तों, विधि विधान से अगर किसी को भी, जो बाबा हमारी इतनी केयर करते हैं, उनकी हमें अगर थोड़ी सी विधि विधान से पूजा करनी चाहिए तो ज़रूर करनी चाहिए, ताकि हम उनको प्रसन्न कर सकें। दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार इन विधियों का हमें पालन करना चाहिए और शिवलिंग को पवित्र जल, दूध, मधु आदि से स्नान कराना चाहिए। भगवान को बेलपत्र अर्पित करें, धूप बत्ती करें, दीपक जलाएं और चाहे सागर सूख जाए, हिमालय टूट जाए, पर्वत विचलित हो जाए, परंतु शिव व्रत कभी भी निष्फल नहीं होता। इसका पक्का विश्वास अपने मन में धारण करके चलें। एक समय भगवान राम भी इस व्रत को रख चुके हैं और शिव को अति प्रसन्न करने वाला मंत्र है महामृत्युंजय मंत्र।
लोगों की धारणा है कि इसके जप से व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती, परंतु यह पूरी तरह सही अर्थ नहीं है। महामृत्युंजय का अर्थ है महामृत्यु पर विजय, अर्थात व्यक्ति की बार बार मृत्यु ना होना, मोक्ष को प्राप्त हो जाना, उसका शरीर स्वस्थ रहना, धन एवं मान में वृद्धि होना और जन्म मृत्यु के बंधन से जो मनुष्य मुक्त हो जाए वही महामृत्युंजय मंत्र कहलाता है। दोस्तों, महामृत्युंजय मंत्र यजुर्वेद के रुद्र अध्याय स्थित एक मंत्र है। इसमें शिव की स्तुति की गई है और शिव को मृत्यु को जीतने वाला माना गया है। गायत्री मंत्र के साथ साथ ये समकालीन हिंदू धर्म का सबसे व्यापक रूप से जाना जाने वाला मंत्र है और आप माने ना माने, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, हर कोई महामृत्युंजय मंत्र का जप जरूर करते हैं। मंत्र कौन सा है? ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मुक्षीमामृतात्। इस तरह से इस मंत्र का आपको जपना चाहिए। दोस्तों, हम भगवान शंकर की पूजा करते हैं जिनके तीन नेत्र हैं। इस अर्थ, इस जो मंत्र है इसका पहले अर्थ समझ लें, इसके बाद मैं आपको विधि बताऊंगी कैसे करना है। हम जब भगवान शंकर की पूजा करते हैं, पहले उनका ध्यान करते हैं, उस शिव शंकर की, भोलेनाथ की पूजा करते हैं जिनके तीन नेत्र हैं, जो प्रत्येक श्वास में जीवन शक्ति का संचार करते हैं, जो संपूर्ण जगत का पालन पोषण अपनी शक्ति से कर रहे हैं, उनसे हमारी प्रार्थना है कि वे हमें मृत्यु के बंधनों से मुक्त कर दें, जिससे मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। जिस प्रकार एक ककड़ी अपने बेल में पक जाने के बाद उसी बेल रूपी संसार के बंधन से मुक्त हो जाती है, उसी प्रकार हम भी इस संसार रूपी बेल में पक जाने के उपरांत जन्म मृत्यु के बंधनों से सदा के लिए मुक्त हो जाएं तथा आपके चरणों की अमृत धारा का पान करते हुए शरीर को त्याग कर आप ही में लीन हो जाएं। दोस्तों, कहा जाता है कि ये मंत्र भगवान शिव को प्रसन्न करके उनकी असीम कृपा प्राप्त करने का माध्यम है और इस मंत्र का सवा लाख बार अगर आप निरंतर जप कर लेते हैं तो आने वाली या मौजूदा बीमारियां तथा अनिष्टकारी ग्रहों का दुष्प्रभाव समाप्त हो जाता है। इस मंत्र के माध्यम से अटल मृत्यु तक को टाला जा सकता है। स्नान करते समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि उस एक लोटा जल ले लें और उससे पानी डालते वक्त अगर आप शिवरात्रि वाले दिन इस मंत्र का लगातार जप करते रहेंगे तो स्वास्थ्य लाभ तो होता ही है। आप चाहें तो अगले 43 डेज तक रोज ये मंत्र का जप करते करते स्नान करें। अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की व्याधि है, दुख है, तो आप देखेंगे वो सभी दूर हो जाते हैं।
अगर दूध में निहारते हुए इस मंत्र का कम से कम ग्यारह बार आप जप करें और फिर वो दूध पी लें तो माना जाता है मनुष्य हमेशा यंग रहता है, यौवन उसका साथ नहीं छोड़ती और इस चमत्कारी मंत्र का नित्य पाठ करने वाले व्यक्ति पर भगवान शिव की कृपा निरंतर बरसती रहती है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी किस प्रकार से आपको इस मंत्र का जप करना है ताकि आपके इस जीवन की सारी व्याधियां, सारे कष्ट आदि पूरे दूर हो जाएं। दोस्तों, गरुड़ पुराण के अनुसार शिवरात्रि से एक दिन पहले आपको संकल्प लेना चाहिए। आप किसी भी समय ले सकते हैं। स्पेशली ध्यान रखना चाहिए कि आपको पवित्र अवस्था में हो करके एक दिन पहले शाम को नॉनवेज, ड्रिंक्स, कोई भी गलत तरह की तामसी भोजन आपको नहीं करने चाहिए और उस दिन बैठ करके व्रत का, शिव जी की पूजा करके संकल्प लें कि कल मैं शिवरात्रि व्रत को करूंगी या करूंगा। इसके बाद आपको महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को गंगा जल से उनका अभिषेक करना चाहिए। दोस्तों, मुझे पता है कि गंगा जल इतना सारा आपको नहीं मिल सकता, तो थोड़े से लो, एक लोटा ले लें और थोड़ा सा उसमें पहले गंगा जल डाल लें, फिर उसमें आप पूरा ऊपर तक जल भर लें। इस तरह से आप गंगा जल प्रिपेयर कर सकते हैं और उससे आप शिव जी का अभिषेक करें। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव की मूर्ति या शिवलिंग को पंचामृत से स्नान करा करके ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय पूरे टाइम आपको इस मंत्र को जपते हुए मन ही मन आपको पूजा करनी चाहिए। इसके बाद रात्रि के चारों प्रहर में शिवजी की पूजा करनी चाहिए और अगले दिन प्रातःकाल ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दे करके व्रत का पारण करना चाहिए। चार प्रहर की पूजा मैंने बताई थी, आपको पूरा समय आदि बताया है। तेरह फरवरी को आधी रात से शुरू होकर के चौदह फरवरी तक शिवरात्रि रहने वाली है और शिवरात्रि की निशिता काल पूजा का समय रात को बारह बजकर नौ मिनट से तेरह बजकर एक मिनट यानी एक बजकर एक मिनट तक रहने वाला है, कुल इक्यावन मिनट तक। और महाशिवरात्रि का पारण आपका सुबह सात बजे से लेकर के दोपहर को तीन बजकर बीस मिनट तक चौदह फरवरी को करना है। चार प्रहर की पूजा जो मैं बता रही हूँ, चार रात्रि जागरण का नियम होता है और चार प्रहर में से आप चाहें तो चारों प्रहर की पूजा कर सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ एक प्रहर की पूजा कर सकते हैं। शाम को शुरू हो जाएगी तेरह फरवरी को शाम को छः बजकर पाँच मिनट से नौ बजकर बीस मिनट तक। दूसरे प्रहर की पूजा होगी नौ बीस से आपको रात को बारह पैंतीस तक। तीसरे प्रहर की पूजा होगी आपको बारह पैंतीस से सुबह तीन बजकर फिफ्टी मिनट तक। और चौथे प्रहर की पूजा होगी थ्री फोर्टी नाइन से आपकी सात बजकर चार मिनट तक। इस तरह से आपको चारों प्रहर में शिव जी की पूजा करनी चाहिए। और अगले दिन सुबह आपको मैंने बताया सात बजे के बाद आप ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दे करके व्रत का पारण जरूर करें।
गरुड़ पुराण के अनुसार इस दिन भगवान शिव को बेलपत्र के साथ सफ़ेद आंकड़े के फूल अर्पित करने चाहिए। भगवान शिव को बेलपत्र, सफ़ेद आंकड़े के फूल, भांग और रुद्राक्ष, इन सब चीज़ों से आप पूजा करते हैं तो ये विशेष रूप से फलदायी मानी जाती है। आप चाहें तो बेल का फल भी आप शिव जी को अर्पित करें, विशेषकर जंगली फूल और फल शिव जी को बहुत प्रिय माने जाते हैं। उनको रुद्राक्ष अर्पित करें, बेलपत्र अर्पित करें, भांग अर्पित करें, धतूरा अर्पित करें। शिवलिंग पर आप दोस्तों छोटा सा मिट्टी का शिवलिंग बना करके भी अर्पित करते हैं, वो भी शिव जी को बहुत प्रिय होता है। दोस्तों इस दिन महानिशित काल में महामृत्युंजय का जप करना है। सभी रूप से आप पहले पूजा कंप्लीट कर लें, इसके बाद महामृत्युंजय मंत्र का आपको जप करना है। महामृत्युंजय का जप करने से रोग शोक से राहत मिलती है। कोई भी व्रत को आपको ध्यान रखना चाहिए, पूर्ण श्रद्धा से अगर आप करते हैं तभी सफल होता है। और शिव की उपासना और व्रत रखने से शुभ फल मिलते हैं। आए अगर करना चाहती है तो ज़रूर करें शिव जी की पूजा। कई लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं क्या कुंवारी लड़कियां पूजा करेगी? जी हाँ, बिल्कुल, जल चढ़ाएंगे, पंचामृत से अभिषेक करेंगे, सभी करेंगे, सिर्फ आपको शिवलिंग को छूना नहीं होता है। सुख सौभाग्य के लिए शिव जी की पूजा आपको ज़रूर करनी चाहिए। अच्छे वर की प्राप्ति के लिए शिव जी की पूजा आपको ज़रूर करनी चाहिए। और दूध की धारा से अभिषेक करते हुए आपको एक गुप्त मंत्र बताती हूँ, इस मंत्र का आपको उच्चारण करना चाहिए। ओम ह्रीं नमः शिवाय ह्रीं होम, ये बीज मंत्र आता है, ध्यान से करें। 108 बार कम से कम रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जप करें। और अगर आपकी शादी में विघ्न आ रही है तो 43 डेज तक शिवरात्रि से शुरू करके लगातार आप शिव जी के सामने बैठकर इस मंत्र का जप करें। ध्यान रखें दोस्तों, इसके पहले आपको जल अभिषेक जरूर करना है, चंदन चढ़ाना है शिव जी को, भांग, धतूरा, आंकड़े का फूल, जो भी बेलपत्र आदि आप जिस चीज़ से भी आपके पास अवेलेबिलिटी हो उससे पूजा करें। कुछ ना मिले तो आप थोड़े से दाने अक्षत के चढ़ाएं। अक्षत क्या, बिना टूटे हुए चावल, वो कम से कम चढ़ा करके उसके बाद आपको शिव जी को इस मंत्र से जप करना चाहिए। दोस्तों लक्ष्मी अपने श्री रूप में, अखंड रूप में केवल भगवान शिव की कृपा से ही जीवन में प्रकट हो सकती है। इसलिए अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए आप एक मंत्र की 10 माला का जप कर सकते हैं। ओम श्रीम एंग ओम, ये लक्ष्मी शिव मंत्र है। बहुत ही गुप्त मंत्र मैं बता रही हूँ दोस्तों, और इन मंत्रों का जप करके आप अपने जीवन को बदल सकते हैं। अगर शादी में बाधाएं आ रही है तो आप शिव और गौरा की पूजा करके एक मंत्र का जप कर सकते हैं। हे गौरी शंकर अर्धांगी, यथा त्वं शंकर प्रिया तथा मांग कुरु कल्याणी, कांत कांतम सुदुर्लभाम।
अगर आप चाहते हैं आपके पारिवारिक सुख सौभाग्य हेतु तो आपको एक छोटा सा मंत्र बता देती हूँ, ओम सांब सदा शिवाय नमः। दोस्तों, इस प्रकार काफ़ी सारे मंत्र हैं। अगर आप महामृत्युंजय मंत्र का जप करते हैं तो दोस्तों आपको कभी कोई कष्ट नहीं आता। इसके अलावा आप अगर नहीं कर सकते महामृत्युंजय मंत्र और आपकी अलग अलग कामनाएं हैं तो मैंने आपको चार पांच मंत्र बताए हैं, आप चाहें तो उन मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं। महामृत्युंजय मंत्र कैसे करेंगे आप? ओम हों जुंग सह ओम भूर्भुवः स्वः, ये आपका महामृत्युंजय गायत्री मंत्र है। इस तरह से शुरू करना है आपको। ओम होंग जुंग सह ओम भूर्भुवः स्वः ओम त्रयंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुक मिव बंधनान मृत्योर्मुक्ष्य मामृतात्। फिर ओम स्वः भुव भू ओम सह जुंग होंग ओंग। इस मंत्र का आपको 108 मंत्रों का आपको एक माला का जप कम से कम शिवरात्रि वाले दिन ज़रूर करना है। और अगर जीवन में अपनी मुसीबतों को दूर करना चाहते हैं तो इस मंत्र का जप आपको कम से कम सवा लाख बार ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, गायत्री मंत्र के बाद सबसे ज़्यादा चमत्कारी मंत्र ये माना जाता है। और ध्यान रखें दोस्तों, अगर इस मंत्र को आप सच्चे दिल से करते हैं, भगवान शिव को प्रसन्न करके उनकी असीम कृपा को प्राप्त करने के लिए करते हैं, तो भोलेनाथ को दोस्तों इस बार शिवरात्रि पर इस एक छोटे से मंत्र से ज़रूर प्रसन्न कर लें। और ध्यान रखें, सवा लाख बार निरंतर अगर जप करते हैं तो आपके जीवन में आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं, मौजूदा बीमारियां हैं या अनिष्टकारी ग्रह है, उन सभी का दुष्प्रभाव समाप्त हो जाता है। इस मंत्र के माध्यम से अटल मृत्यु तक को टाला जा सकता है। तो दोस्तों कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे जो भी हैं आपके साथ, उन सभी से इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care, जय माता दी। किसी भी तरह के क्वेश्चंस हो प्लीज़ रात मुझे 11 बजे वीडियो के नीचे लिख के ज़रूर पूछ लें, जो भी लेटेस्ट वीडियो हो। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोज़ के थ्रू कनेक्टेड रहें। Love you all friends, take care, जय माता दी एंड बम बम भोलेनाथ की।